दीरेज जी सबसे परें तो मुझे बताईए कि हाउज में कल दो जो MLS थे वो एक दूसरे से काफी लड़ने जगड़ने लग गये थे और सीनिय MLS को भी उसमें इंट्वीन करना पड़ा था तो उसके बारे में कुछ बता सकते हैं आप नहीं उस वक्त में हाउज में था नही यही आगे की आशा कर सकता हूँ अच्छा तो आप जैसे की आप विलास्रा उदेश मुग जी से आपने आप पॉलिटिक्स बहुत ग्लोजली देखते आए हैं तो अभी आप लातूर से MLA है रूरल तो आप बता सकते कि लातूर के लिए आपका डेवलपनल प्लान्स क्या ह लातूर की तो सबसे बड़ी मांग पानी की है और हमें जो हमारे रीजिन में दोन्यों बार आकाल आया सुखा पड़ा इसके लिए हमें और सरकार से आने वाले समय में योजनाय करनी होंगी किसानों के लिए जो सरकार का मुद्दा रहा है कि किसान के लिए हमें कर्द माफी कर्दमुक्ती दोनों देनी दिलानी है इसके लिए आने वाले समय में किसानों के लिए जादा-जादा क्या हम काम कर सकते हैं सरकार के माध्यम से और कैसे उनको आगे ला सकते हैं और इनी सब कामों के लिए लातूर के प्रश्ण लेकर हम सरकार से हमारा अनुरोद रहेगा कि तो क्या लगता है कि आपको कब तक आप ये दिमांद्स इनकी फुल्फिल करने की कोशिच कर सकते हैं? ये सरकार अभी तो बनी है और पांथ सालों में हमें जो हमारा जो वांडेट है कि आगले पांथ सालों में हमें सब काम करना है हमारे चुरूवाथ अधरनिय मुख्यमंद्री थे साब के साथे से शुरूवाथ हो चुकी है और शी पर अभी काम चलेगा थैंक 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 यू